जोहार, नमस्कार, safar24 से मैं रंजन कुमार। ये जो आप दृश्य देख रहे हैं ये चेक डैम है और मैं आपको एक नहीं सात सात चेक डैम भी दिखाऊंगा, वो भी सात किलोमीटर के अंदर में ही, साठ किलोमीटर के दायरे में, और ऐसे क्षेत्र में दिखाऊंगा जहां इस चेक डैम का कोई खास यूज़ नहीं है, कोई खास इस्तेमाल नहीं है, लेकिन करोड़ों रुपया इस पे झोंक दिया गया सरकार की ओर से। ये चेक डैम है बड़कागांव विधानसभा के केरेडारी प्रखंड के इतीज और देवरिया के बीच में। जी हाँ, इतीज और देवरिया जो गांव है उसके बीच में एक ढेबोतरी नदी है, जिसमें लगभग सात किलोमीटर क्षेत्र में सात चेक डैम बना दिया गया, और वो भी चैनल चेक डैम। मतलब इसमें अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट होता है, मतलब पानी का लोड अधिक होगा तो चैनल ऑटोमेटिक खड़ा हो जाएगा। तो इस तरह का चैनल चेक डैम जो बनाया जा रहा है ढेबोतरी नदी में, वो चेक डैम मुझे जहाँ तक लगा और जहाँ तक मैंने लोगों से, कुछ लोगों से बात की, इसका कोई ख़ास इस्तेमाल नहीं है, क्योंकि इसके चारों ओर अगर आप देखेंगे तो कोई खेती का इलाका नहीं है, कोई इसी तरह का कोई कृषि कार्य नहीं होता, ना कोई गांव है। ये चेक डैम जहां बन रहा है उस पूरे क्षेत्र में माइनिंग एरिया है, खनन क्षेत्र है, कोयला खदान है। ntpc कंपनी की एमडीओ कंपनी त्रिवेणी सैलिंग कोयला खोदने का काम करती है, कोयला निकालने का काम करती है, और उसके जस्ट सामने ये चेक डैम बनाया गया है। आप को देख, आप चारों तरफ ये दृश्य देखिए, आपको कहीं खेती नज़र आ रहा है? जहाँ चेक डैम बनता है उसके आसपास गांव होते हैं, खेत खलियान होते हैं, जिससे कि उसमें जो पानी जमा होता है उसका इस्तेमाल किया जा सके। परंतु ये जो साथ साथ ये देखिए दूसरा तीसरा चेक डैम आपको दिखा रहे हैं, ये देखिए, उसके बाद आपको चौथा चेक डैम दिखाएंगे, ये देखिए ये चेक डैम है चौथा। तो इसी तरीके का लगभग सात किलोमीटर एरिया में सात चेक डैम बनाया गया, यानी एक एग्जैक्ट आंकड़ा मैं आपको नहीं बता सकता, लेकिन लगभग हर एक किलोमीटर पर एक चेक डैम बनाया जा रहा है। तो चेक डैम का काम क्या होता है आपको पता है कि देखिए ये ऊपर जो दिखा रहा है आपको, ये जो माइनिंग एरिया का जो है ये गाड़ी जा रहा है कंपनी का, कोयला खदान जहाँ है वहाँ देखिए बस है और टैंकर वगैरह जो आपको अभी दिखेंगे वो उधर से जा रही, जस्ट इस ढेबोदरी नदी है उसके जस्ट ऊपर में, मतलब आप कह सकते हैं कि बीस पच्चीस मीटर तीस मीटर के जस्ट ऊपर में ये एक रास्ता है, और रास्ते के जस्ट नीचे जो है देखिए ये जो टैंकर है ये आ, कोयला खदान के लिए है, ये जो बस जा रही है वो वर्कर्स का बस है। और ये देखिए आपको माइनिंग क्षेत्र दिखा रहा है, ये ओपन खदान है, ओपन कोयला यहाँ पे खोड़ा जाता है, अंडरग्राउंड खदान नहीं है ये। अब आप बताइए कि ये जो खदान है जहाँ कोयला खनन हो रहा है, अब पूरे क्षेत्र उधर विस्थापित होने वाला है, कुछ गांव विस्थापित हो चुके हैं, और ऐसे में वहाँ पर चेक डैम बनाना, पानी को जमा करके रखना, आखिर उसका इस्तेमाल क्या? आखिर सरकार करोड़ों रुपया क्यों बर्बाद कर रही है? बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं। देखिए ये दूसरा अगला चेक डैम है, पांचवा नंबर।
बहुत सारे ऐसे क्षेत्र है जहाँ बड़का गांव में जहाँ खेती ज़बरदस्त होती है, वहाँ लोगों को पानी नहीं मिलता है। देखिए ये ये देख रहे हैं पूरा दृश्य, चेक डैम के जस्ट ऊपर ये रास्ता है और इस रास्ते के जस्ट बगल में माइनिंग क्षेत्र है और पूरा गाड़ियाँ वहाँ लगी हुई है कोयला खदान की।
थ्री सिक्सटी ले लीजिए ना पूरा।
वो देखिए बड़ी बड़ी गाड़ियाँ आपको दिखाई दे रही होंगी, लगी हुई है। तो ऐसी स्थिति में समझ से ये परे लगता है कि आखिर इस चेक डैम का जो पानी है उसका इस्तेमाल कहाँ लोग करेंगे। ना आसपास गांव दिखाई पड़ रहा है, ना आसपास खेत खलियान दिखाई पड़ रहा है, तो फिर इस चेक डैम का उपयोगिता क्या है? अगर सरकार इसमें पैसा करोड़ों रुपया झोंक रही है तो वो तो बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि इस चेक डैम का कोई मतलब नहीं बनता है। सब गांव विस्थापित हो चुके हैं, आसपास कोई गांव नहीं, आसपास जो गांव बचे हैं वो विस्थापन की सूची में है और खेती उधर हो नहीं रहा है, तो फिर चेक डैम यहाँ क्यों बनाया गया? और वही साथ साथ चेक डैम क्या आसपास के जो छोटे छोटे जो घास फूस है उन्हें बचाने के लिए बनाया गया केवल? जबकि बड़का गांव में ऐसे ऐसी जगह है जहां पर पानी की इतनी किल्लत है कि लोग नदियों में कुआं खोद कर, आहरा खोद करके अपना खेती करते हैं। देखिए ये चारों तरफ माइनिंग एरिया आपको दिख रहा है, जस्ट माइनिंग एरिया के सामने ये देखिए, ये जो आपको दिखा रहा है जो काम भी हो रहा है, यानी छः चेक डैम बन चुका है, सातवां में ये काम हो रहा है। मैंने यहाँ जब बात करने की कोशिश की ठेकेदार से तो खुलकर नहीं बताया। मैंने उनसे कहा कि आखिर इतना चेक डैम किस नज़दीक नज़दीक में क्यों बनाया जा रहा है, जबकि इधर कोई गांव ज़्यादा बच नहीं रहा है, कुछ बचे हुए हैं तो वो विस्थापन के कगार पर है, कुछ गांव विस्थापित हो गए, खेती भी नहीं हो रहा, दूर दूर तक मैंने देखा कहीं कोई खास खेती नहीं हो रही थी। तो ऐसी स्थिति में फिर क्या फ़ायदा है इन चेक डैमों का। अभी आप देखिए ये बड़का गांव के नज़दीक में, बड़का गांव और सिरमा छौनिया जो बस्ती है उसके बीच की एक नदी है, वहाँ आप देखेंगे कि कुआं में देखिए किस तरीके से सॉरी ये नदी के बीचों बीच कुआं खोदा गया है और उस कुआं से लोग खेती कर रहे हैं। मतलब पानी की इतनी किल्लत है कि नदी के बीच में लोग कुआं खोद डालें और वहाँ से खेती कर रहे हैं। और आपको यकीन नहीं होगा, आपको मैं ऊपर का दृश्य दिखाता हूँ जहाँ कितना बड़े लेवल पर यहाँ खेती हो रहा है और कितने तकलीफ से लोग खेती कर रहे हैं। पानी की किल्लत इतनी है जिसका हिसाब नहीं, आप सोच भी नहीं सकते। अगर इन नदियों में चेक डैम बनाया जाता तो निश्चित तौर पर चेक डैम का 100 प्रतिशत नहीं 200 प्रतिशत इस्तेमाल होता, क्योंकि देखिए लोग अपने कुदाल से गड्ढा खोदकर नदियों में और देखिए किस तरह से कृषि कार्य कर रहे हैं, कितनी मेहनत का काम है, आप सोच सकते हैं। अगर इन नदियों में चेक डैम बनाया जाए, बड़कागांव के आसपास के जो खेती का इलाका है, कांटरी, मिर्जापुर, बड़कागांव के आसपास के क्षेत्र जो सिरमा छवनिया है और टाउन से नज़दीक के भी क्षेत्र हैं जहाँ खेती होती है, यहाँ पर अगर बनाया जाए चेक डैम तो इसका पूरा उपयोगी हो, उपयोग हो सकता है और इससे लोग खेती कर सकते हैं। आपको दिखाते हैं कि ये जो नदी में आपको कुआं दिखाएं और ये जो आहरा लोग खोड़े हैं, इसको जस्ट ऊपर आपको मैं दिखाता हूँ। देखिए ये पाइप के ज़रिए लोग पानी ले जा रहे हैं और आपको मैं दिखाता हूँ कि कितना बड़े लेवल पर यहाँ खेती होता है। देखिए ये पाइप गया है ऊपर तक, आप देखिए आपको मैं दिखा रहा हूँ ये कितनी हरियाली है।
लोग नदियों में कुदाल से हरा खोड़ करके कुआं बना करके जैसे तैसे पटा रहे हैं, पटवन का काम कर रहे हैं और सरकार अनाप शनाप जगह पे चेक डैम बना रही है, समझ से परे लगता है। जहाँ खेती का इलाका है वहाँ पे कोयला खदान चला रही है, जहाँ कोयला खदान है वहाँ चेक डैम बना रही है। समझ देखिए कितनी हरियाली है, कितना चारों तरफ खेती है, सब तरह का मिर्चा है, मक्का है, सब तरह का आपको फसल दिखेगा। और यहाँ चेक डैम अगर बनता तो किसानों को लाभ होता, लेकिन जहाँ चेक डैम बनाया गया वहाँ आसपास के क्षेत्र में एक दो चेक डैम है जिस पर गांव पड़ता है और उस गांव के लोग उसका लाभ ले सकते हैं, लेकिन चार चेक डैम तो ऐसा है जहां कोई गांव नहीं है, चारों तरफ केवल कोयला खदान है। और सबसे बड़ी बात है कि कोयला खनन के समय जब ब्लास्टिंग होता है तो लोगों का कहना है कि एक किलोमीटर तक जो गांव है उनके एक दीवार थर्रा उठते हैं। लोग तो ये भी कर रहे हैं कि जो आसपास के कुआं है वो ब्लास्टिंग के कंपन से धंस गया है। तो आप बताइए कि जो 20-25 मीटर सामने ये पुल बना है और उसके बगल में ब्लास्टिंग होगा तो क्या ये पुल बचेगा? कितना दिन बचेगा? ये पुल तो ब्लास्टिंग से ऐसे ही धराशायी हो जाएगा। तो फिर सरकार यहाँ पैसा क्यों बर्बाद कर रही है? हम अधिकारियों से, विधायक सांसद से इसके बारे में पूछेंगे और आपको अपडेट देंगे कि आखिर जहां कोयला खदान माइंस चल रहा है वहां डैम बनाया जा रहा है और जहां खेती हो रही है उस नदियों पर डैम क्यों नहीं बनाया जा रहा है। जहां खेती का क्षेत्र है, जहां कृषि लोग कर रहे हैं, जहां से अनाज उपजा रहे हैं, उन नदियों पर ध्यान क्यों नहीं दिया जा रहा है? क्या ये केवल ठेकेदारी के लिए या फिर पैसे का बंदर बांट हो रहा है? सरकार को योजनाओं का पता नहीं है, अनाप शनाप जगह पर योजना चला रही है। आखिर ये योजना क्यों यहाँ पर चल रही है, आखिर इसका लाभ क्या है और जहाँ लाभ होता वहाँ क्यों नहीं ये चेक डैम बनाया गया है? आप हमारे चैनल safar24 के साथ बने रहें।